दिल्ली की सरदों पर बैठे किसानों को आज चौथा दिन है और दिन पर दिन किसानों की संख्या लगतार बढ़ रही है ये संख्या बढ़ती भी जा रही है दिल्ली के सिंगू बॉर्डर पर बैठे किसानों का साफ कहना है कि पिया मोधी हमारे साथ खुद बैठक करें और ह अब तस्वीर के चौते दिन सिंगू बॉर्डर पर बैठे खिसानों से बात्चूइत की हमारे समवधाता दिवान शोमल हुत्राने अब तस्वीर ऐसी है कि एक तरफ किसान है बीच में पुलिस है और दूसरी तरफ भी किसान है फिलहाल हम सिंगू बॉर्डर पर है और आपको ये तस्वीर दिखाना चाओगा बीच में बॉर्डर है उसके उस तरफ आपको बताना चाओगा कि किसान है बीच में पुलिस की ट किसे बैठे रहेंगे और कल की मीटिंग में ये भी फैसला हुआ कि दिल्ली की पांच ऐसे पॉइंट्स है जो कि दिल्ली के लाइफ्लाइन मानी जाती है उनको ब्लॉक किया जाएगा यानि कि आने वाले समय में परिशानी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है लेकिन सबसे बड अधी परदान कसान में दूँरी शनुर्ष कमेंटी पिन्जाब ठीक है आ सर यह बताएं कि सरकार के साथ एक ठीक ठंसे समवाज क्यो नहीं हो पार आए to कि सरकार के बुराड़ी जाए और आप के रहें कि हम बुराड़ी नहीं जाएं गए देख etcetera कि नीती M.C. Act था, 1908 का उसको खत्म किया जारा है, एक देश, एक मंडी का नारा दिया गया है, उस में एक देश, एक मंडी में, जो कार्पॉरेट कराने आएंगे, प्राइविट प्लेयर आएंगे, उनको ना तो लाइसन्स लेंगे, ना कोई फीस देंगे, और खुली मंडी में खरी उसमें बेचेंगे उसमें क्या होगा जो पैदा करने वाला है उसको भी कुछ नहीं हैं हमारी किसानों की मंडी भी जाएगी खेती भी जाएगी बेलकुल जो हमारा हमारे को एक डबा पकडा कर खाना डालके मज़़ूरी करने के लिए हमारे को मजबूर कर देंगे ऐसलिए जो उन्दोलन है इन एक्ट है जो तीन खेती के बिजली का है और प्राली का है इन को रात कराने के लिए जोड़ चला हुआ है पहले पंजाब में चला दो डाइमी ने हो गए है रेलों का चला है पंजाब में दर्याई पुलों का चला है जेल पर उंदोलन चला है अभी दिल्ली में कूच है सबी ज़से बंदियां दिल्ली को कूच किया है एक कूच में क्या है कि सरकार हमारे को बोरी है बरारी गरॉंड में आजो हम आपके साथ बाचीत करेंगे लेकर जो ब्रारी ग्रॉंड में लिजा कर जैसे पंजाब में रेलों में किया हमारे साथ ऐसे इदर करेंगे कोई बाचीत का हाल निकालेंगे लेकर हमारी रानीती है कि दिल्ली को लॉक करेंगे चारे तर्फ से तब सरकार को आप लोगों ने ठुकरा दिया, कल दूसरा भेजा है तो आप किस प्रकार का संभाज चाहते हैं पर लिए बेल बहुत बढ़िया है दूसरी दार मीटिंग बला रहे है मीटिंग की क्या तो गरेगी जब बेल ही बढ़िया है तो मीटिंग किस बाद की फिर तो इनको लाट्टी चारज करें इनको अठाएं अगर शांत में ही रखना है सारा कुछ तो फिर इन बिल्लों को रद करने के स्वाय और कोई चारा नहीं रद करने की कोष्गा leaked शुरू करें, जब ये हमें लगेगा सभी जतिमिंदियों को, व्याब सरकार सही तरीके से इस अंदोलण को समेटना चाहती है, बिल्लों के बाद करने के लिए संसीरिया है, तो ये प्रधारमंत्री खुद एक मीटिंग ले देश के तमाम जितने किसान सगठन है उनकी मीटिंग ली जाए और उनकी राये ली जाए उसके बाद आगे का फैसला किया जाए तो कोल मिला कि किसान अडे हैं गतिरोद लगतार जारी है सिंगू बॉर्डर पर किसानों के संक्या एक अच्छा संबाद कब तक किसानों के साथ होता है और जो किसान सिंगू बॉर्डर पर और दिली के तमाम जितने बॉर्डर पर वैटे हैं उसका हल आखिर कब तक निकलता है क्यान वामिन मनोज कोली के साथ दिवान चुमल होतरा टोटल लीज दिली